नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। आज हम लोग इंडियन स्पेस सेक्टर से जुड़ी हुई एक खबर के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आपको याद होगा कुछ दिनों पहले हम लोगों ने ये चर्चा की थी, स्पेस सेक्टर ऑफ इंडिया नई ऊंचाइयों को छू रहा है। अगर आपने ये लेक्चर नहीं देखा है तो you can always go back and watch it, but अगर आपने इसको देखा है तो आपने इसकी समरी को जरूर समझा होगा। मैंने इस पर्टिकुलर लेक्चर में आपको बताया था कि इंडियन स्पेस सेक्टर में अभी आगे चल के प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देने की कोशिश की जा रही है। मैंने बताया था कि इंडियन स्पेस सेक्टर को एक दिशा मिली है जहां पे अभी पहले इसरो था केवल पायनियर इंस्टीट्यूशन, इसरो का अभी साथ देगा इंडियन प्राइवेट सेक्टर भी। इसको बढ़ावा देने के लिए कुछ पॉलिसीज आई थी, कुछ पिलर्स आई थी जिसके ऊपर मैंने बात की थी। इनफैक्ट आपको याद होगा पिछले तीन सालों से जो डेवलपमेंट हुई थी उसके ऊपर भी चर्चा हुई थी। मैंने बताया था दो हज़ार इक्कीस में अभी इस साल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया था इंडियन स्पेस एसोसिएशन, जिसमें इंडिया की बड़ी-बड़ी जो कंपनीज है जिनका पोटेंशियल है स्पेस सेक्टर में इन्वॉल्व होने का, वो इस एसोसिएशन में रहेंगे। इसके अलावा पिछले साल दो हज़ार बीस में एक डेवलप हुई थी private sector participation in space sector के लिए इन स्पेस बनाया गया था। इनफैक्ट इन स्पेस को हम लोगों ने सेपरेटली, सेपरेटली भी डिस्कस किया था study iq पर। इससे भी पहले दो हज़ार उन्नीस में एक और डेवलपमेंट हुई थी जहां पे NewSpace India Limited को इनकॉर्पोरेट किया गया था, राइट। इसको इनकॉर्पोरेट किया गया था मार्च दो हज़ार उन्नीस में ही, राइट। ऑल्दो यहाँ पे मैंने बताया खबर from the P I B from July twenty nineteen, और यहाँ पे आपको उनकी फंक्शंस वगैरह आपको मिल जाएंगी। और आज की जो चर्चा है वो कनेक्टेड है NSIL के साथ ही। इनफैक्ट आज की खबर के बाद आपको पता चलेगा कि कैसे धीरे-धीरे प्राइवेट सेक्टर को, नॉट जस्ट प्राइवेट सेक्टर को, कमर्शियली हम लोग कैसे स्पेस सेक्टर को यूटिलाइज करने वाले हैं। तो क्या खबर है इस NSIL से जुड़ी हुई? ऑल्दो NSIL दो हज़ार उन्नीस में इनकॉर्पोरेट हुई थी, लेकिन अभी दो साल बाद उसकी first demand based communication satellite launch होने वाली है। ISRO's commercial arm NSIL is going to launch its first demand based communication satellite next year. तो हमारी चर्चा होगी इस पे, इस डिमांड बेस्ड satellite के ऊपर, कौन सा satellite है, किसने डिमांड किया है, कौन इसको लॉन्च कर रहा है, ये सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे। साथ ही साथ अंत में आपको अंतर भी पता चलेगा। यहाँ पे आप अप्रिशिएट कर पाओगे जो हम लोगों ने पहले डिस्कशन की थी, स्पेस सेक्टर नई ऊंचाइयों को छू रहा है, जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्व होगा, कैसे इन्वॉल्व होगा ये भी आप अप्रिशिएट कर सकते हो। तो ये सारा एजेंडा रहेगा हमारी आज की चर्चा का। टू गेट दिस इन्फॉर्मेशन मेरे साथ बने रहिए study iq पर। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। इस आईडी पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, तो यहाँ पे लिस्ट है of all the competitive examinations that we run on study IQ। और ध्यान रखिएगा कि टिल नवंबर एट्थ ट्वेंटी ट्वेंटी वन सबसे बड़ी साल की सेल चल रही है, दिवाली सेल। अगर आप कोड यूज करेंगे Diwali thirty, you will get additional thirty percent discount. Do avail those services.
चलिए चर्चा शुरू करते हैं। खबर मैंने आपको बता दी है कि इसरो की जो commercial arm है NSIL, NewSpace India Limited, it announced its first demand driven satellite mission. तो हम लोग समझेंगे कि क्या बदलाव आया है, क्या है ये डिमांड ड्रिवन satellite mission. लेकिन उन सबसे पहले NSIL के बारे में जानते हैं। NSIL क्या है? NewSpace India Limited, मार्च 2019 में इसको इनकॉर्पोरेट किया गया। आपको ध्यान रखना है कि ये एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, पब्लिक कंपनी है which has been incorporated under the Companies Act. Again it would be under the administrative control of department of space. यानी कि आपको ये समझना है, एक तरफ है ISRO, right? ISRO is a premier organisation government के अंडर, एक सेपरेट कंपनी इनकॉर्पोरेट की गई है NSIL। अब NSIL करेगा क्या? आप यहाँ पे देख सकते हो, the major business areas of NewSpace India Limited would include production of PSLV and small satellite launch vehicle. अब क्या वो खुद प्रोडक्शन करेंगे, वो आउटसोर्स करेंगे काम टू द इंडस्ट्री। इंडस्ट्री में कोई भी प्राइवेट कंपनी है जो satellite लॉन्च व्हीकल्स बना रहे हैं तो उन्हें वो बनाने का ऑर्डर देंगे। इसके अलावा production and marketing of space services, जैसे कि ट्रांसपॉन्डर्स हो गए, रिमोट सेंसिंग सर्विसेज हो गई, लीज करने की सर्विसेज हो गई, satellite भी बिल्ड कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू यूजर रिक्वायरमेंट। आप समझ लीजिए कल को study iq एक ऑर्डर देना चाहता है कि हमारा खुद का satellite चाहिए, तो हम जाएंगे N S I L, NSIL के पास ही ऑर्डर प्लेस करेंगे NSIL के साथ। They will develop the satellite by outsourcing it anywhere and launch it and provide us the services. I hope कि आपको समझ में आ रहा है किस तरह प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व किया जा रहा है to enhance the, uh, commercial aspects of ISRO also. इसके अलावा transfer of technology developed by ISRO, consultancy services provide करेंगे एटसेट्रा। आपको याद होगा कुछ इसी तरह की एक और कंपनी बनी थी एंट्रिक्स। पहले एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन जो थी वो प्राइवेट आर्म थी इसरो की। अगर आपने एंट्रिक्स का नाम नहीं सुना है तो एंट्रिक्स डेवास की जो डील जो फॉल्टर हुई थी 2005 की जो डील थी वो फॉल्टर हुई थी, उसके ऊपर अभी भी केस चल रहा है। NSIL से पहले एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन ही था जो सारी प्राइवेट सेक्टर के साथ डील करता था। अभी भी एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन है, लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि this Antrix corporation is only going to deal with the foreign companies और foreign corporations. NSIL purely for private sector और इंडिया के प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए NSIL को बनाया गया है, ये बताया जा रहा है। ऑल्दो यूनाइटेड स्टेट्स की खबरें आती हैं, यूनाइटेड स्टेट्स के कुछ एक्सपर्ट्स हैं वो एलेज करते हैं कि एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन को भी साइडलाइन किया जा रहा है क्योंकि एंट्रिक्स और डेवास की डील फॉल्टर हो गई थी, अभी भी मैटर सबजुडिस है और इसके ऊपर कोई लायबिलिटी ना हो इसीलिए एक और कंपनी ओपन की गई है। But whatever the matter it is, NSIL आपको ध्यान रखना है प्राइवेट सेक्टर के साथ काम करेगा, प्राइवेट सेक्टर को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। इसरो एक अलग बॉडी है, NSIL एक कमर्शियल कंपनी है, एक मैं कहूँगा प्राइवेट सेक्टर कंपनी है फॉर कमर्शियल पर्पसेस। अब इस NSIL ने किया क्या है? इस NSIL ने हाल ही में उनका पहला demand driven communication satellite order किया। डिमांड ड्रिवन वो एक कम्युनिकेशन satellite लॉन्च करेंगे, उसका नाम है जी सैट ट्वेंटी फोर। एक कम्युनिकेशन satellite होगा, 4000 केजी का ये satellite रहेगा जिसमें के यू बैंड ट्रांसपॉन्डर्स रहेंगे। अब अगर आप तैयारी कर रहे हैं, अगर आप एस्पिरेंट हैं, तो मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि ये के यू बैंड ट्रांसपोंडर क्या होता है, क्या फ्रीक्वेंसी पे काम करता है। इनफैक्ट मुझे बताइए के यू बैंड, के बैंड और सी बैंड, तीन प्रोमिनेंट बैंड्स होती है, उनकी एप्लीकेशन के बारे में बताइए और मुझे बताइएगा कि what is the difference between these three. Preparation करते हैं फॉर द एग्जामिनेशन। तो जैसे कि मैंने बताया जी सैट ट्वेंटी फोर में के यू बैंड ट्रांसपोंडर्स रहेंगे, सारे transponders dedicatedly D T H services के लिए जाएंगे, राइट। अब आपको ध्यान देना है कि जो जी सैट ट्वेंटी फोर है इसको डेवलप कौन कर रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया था NSIL ऑर्डर करेगा, NSIL किसी प्राइवेट कंपनी को भी दे सकता है, लेकिन अभी फिलहाल NSIL ने ऑर्डर दिया हुआ है इसरो को, right. They will give an order to ISRO. So ISRO is going to develop G SAT twenty four और ये सारी जी सैट ट्वेंटी फोर की ओनरशिप, इसकी ऑपरेशन सब कुछ NSIL के साथ रहेगी। अब सवाल ये उठता है कि इसको लॉन्च कौन करेगा। इसको लॉन्च करने वाले हैं European Space Agency in their Ariane five. जैसे हम लोग हमारे P S L V, G S L V में करते हैं satellite लॉन्चेस, वैसे ही NSIL ने अभी डिसाइड किया है कि जी सैट ट्वेंटी फोर एरियान फाइव में जाएगा, जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का लॉन्च व्हीकल है। और ये जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का लॉन्च व्हीकल है, this can carry a payload of about ten metric ton, यानी कि दस टन के आसपास ये भेज सकते हैं। आपको पता होगा कि इंडिया की जो जी एस एल वी है उसकी capacity is around four thousand K G, right. जो एरियन फाइव है it can send up to and twenty thousand K G in the low earth orbit. तो अभी तक हमारी समझ क्या है कि एक तरफ इसरो है, इसरो तो प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है हमारी स्पेस ऑर्गेनाइजेशन, एक तरफ एक कंपनी बनाई गई NSIL, जिन्होंने ये कहा है कि अभी वो एक जी सैट ट्वेंटी फोर satellite का ऑर्डर देंगे, इसरो ही बनाएगा लेकिन उसको लॉन्च करेगा एरियन फाइव। लेकिन जब ये लॉन्च होगा, सक्सेसफुली लॉन्च होगा, जब ऑर्बिट में चला जाएगा, तो satellite इस्तेमाल कौन करेगा? satellite इस्तेमाल करेगा एक प्राइवेट एंटिटी। तो यहाँ पे प्लेयर्स कौन-कौन है? Tata Sky would be the private entity जिसको सारे ट्रांसपॉन्डर्स दिए जाएंगे। इनफैक्ट ये पूरा satellite वही इस्तेमाल करेंगे फॉर देयर DTH applications, और Tata Sky TV services provide करता है। तो सेटअप क्या है आप देख सकते हो यहाँ पे, there is Tata Sky which is a private player, जिन्होंने एक डील साइन किया विथ NSIL। NSIL एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है, ये कंपनी ऑर्डर कर रही है इसरो को कि satellite बनाए, और जब ये satellite बनेगा तो वो satellite लेंगे and that satellite would be launch from European Space Agency. So this would be the nodal agency in between. और आपको ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि satellite टाटा स्काई को दिया जाएगा, satellite will be owned, satellite will be operated by the NSIL itself, but इसकी जो भी सर्विसेज है वो टाटा स्काई इस्तेमाल करेगा। सारे के सारे ट्रांसपॉन्डर्स, जो भी कम्युनिकेशन satellite के ट्रांसपॉन्डर्स है वो इस्तेमाल करेगा फॉर द DTH applications.
अब सवाल उठता है कि सर ये अभी की डेवलपमेंट है जब NSIL आया है, पहले क्या हुआ करता था, what was the process before? देखिए, पहले एक पॉलिसी थी कि हम जब भी एक कम्युनिकेशन satellite लॉन्च कर रहे हैं, समझ लीजिए पहले मैंने एक satellite लॉन्च किया जी सैट ट्वेंटी, हाइपोथेटिकल सिचुएशन था, जी सैट ट्वेंटी मैंने लॉन्च किया, उसके अंदर मैंने तीन के ओ ट्रांसपॉन्डर्स भेजे, राइट, तीन के ओ ट्रांसपॉन्डर्स भेजे। अब जिसको भी ज़रूरत है वो बिड करेगा, समझ लीजिए एयरटेल को ज़रूरत है, टाटा स्काई को भी ज़रूरत है, दूसरे जो प्लेयर्स है वीडियोकॉन है उसको भी ज़रूरत है, तो जो तीन ट्रांसपॉन्डर्स है उन ट्रांसपॉन्डर्स को कम्युनिकेशन के लिए दिया जाता, transponder one to Airtel, transponder two to Tata Sky etcetera, कुछ इस तरह की पॉलिसी थी। और ध्यान देना है, जब मैं लॉन्च करूंगा उसके बाद वो ट्रांसपॉन्डर्स अवेलेबल होंगे, यानी कि earlier the policy was supply driven, यानी कि मैं अगर satellite लॉन्च कर रहा हूं तभी आपको उसमें से एक ट्रांसपॉन्डर मिलेगा फॉर योर एप्लीकेशंस। बट अभी it has turn to demand driven, means मैं डिमांड कर रहा हूं, यानी कि प्राइवेट सेक्टर जो है टाटा स्काई ने एक डिमांड किया कि मुझे एक satellite चाहिए, तो NSIL is now going to provide them with a satellite. इससे क्या होगा, इससे प्रॉफिट्स मैक्सिमाइज हो जाएंगे, NSIL का सेपरेट काम चलेगा। समझ लीजिए अगर इसरो बिजी भी है, इसरो ये कहेगा कि no I can not construct your G sat twenty four, और यहाँ पे there would be a deal between ISRO and NSIL also, क्योंकि पेमेंट होनी है, right, payment will go to ISRO for building, payment will go to Ariane, that is European Space Agency for launching it. उसके बाद everything will be done by Tata Sky, everywhere there will be payment. तो ये समझना है आपको कि NSIL अभी कमर्शियल एस्पेक्ट सेपरेटली हैंडल करेगा, इसरो अपनी रिसर्च डेवलपमेंट में लगा रहेगा और हम प्रॉफिट मैक्सिमाइज कर सकते हैं बिकॉज ऑफ दिस। तो बेसिक चीज अभी यहाँ पे क्या होगी कि एक आइडेंटिफाइड कस्टमर होना चाहिए, वो आइडेंटिफाइड कस्टमर जब डिमांड करेगा कि NSIL I want this particular satellite for this application, जैसे आज इन्होंने DTH के लिए पूछा, कल कोई पूछेगा मुझे मैपिंग के लिए चाहिए, कल कोई पूछेगा किसी और एप्लीकेशन के लिए चाहिए, देन वहां पे उन्हें एक डील दी जाएगी, एक अग्रीमेंट दी जाएगी जिसके तहत हम लोग एक satellite सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं to private sector, so that completely satellite capacity भी यूटिलाइज हो जाएगी उनके लिए और प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ेगी। So in terms of commercial aspects it's a win win situation for everybody. तो कुछ इस तरह से डेवलपमेंट चल रही है। आई होप कि आपको पता चल रहा होगा कि स्पेस सेक्टर कैसे नई ऊंचाइयां छू रहा है। Now private players have become a part and parcel of our space journey. That is it in this lecture for today. Thank you for watching this video. जय हिंद।